बुद्वार शामको श्री हरी कोटा से प्रक्षेपित हुए बहु प्रतीक्षित जी एसेटी साथ और जी एसेटी चे के साथ मिलकर इंडियन अंगरी बर्ग कहा जाने वाला ये नया उपग्रह संचार उपग्रहों का एक बैंड तयार कर देगा जो भारतिय सेना के काम एक 2250 किलो ग्राम बजन वाला सैय संचार उपग्रह जी एसेटी साथे बुद्वार को श्री हरी कोटा से जियो सिंक्रोनस सेटेलाइट लॉंज वहिकर मार्क 3 के जरीए लॉंज किया गया तो इस रो किया दक्ष डॉक्टर के सीवन ने को बताया ये अत्याधनिक शेटेलाइट है जिससे जरूरतों के हिसाब से बनाया गया है और ये सबसे दूर दराज के इलाकों में भी हाथ में पकड़े जाने वाले उपकरनों तथा उपकरनों से भी संपर कर सकता है 3. नई दिली स्थेट सेंटर फॉर एर पावर स्टुडीज के अतरिक्त महानिदेशत एर वाइस मार्शल से वानिवरित एम बहादुर ने कहा इससे भारतिय वायू सेना को विह ताकत मिलेगी जिसकी उसे बहुत जरूरत है 4. भारतिय नौ सेना के पास सिर्फ उसके इस्तिमाल के लिए एक सेटेलाइट GS-87 पहले से है जिसे रुपमनी भी कहा जाता है और जिसे 2013 में लौंच किया गया था भारतिय नौ सेना के प्रवक्ता कैप्टिन डी के शर्मा ने पताया GS-87 नौ सेना को हिंद महासागर क्षेतर में रियल टाइम सिक के और कम उनिकेशन्स कैपेबिलिटी उपलब्द कराता है इस से विदेशे ओप्रेटरों द्वारा संचालित उपग्रहों के भरोसे रहने की ज़रूरत खत्म हो जाती है जिन पर नजर रखा जाना आसान होता है 5. Air Vice Marshal M. बहदुर ने कहा भारती वायू से ना इसक्षमता का इंतजार बहुत लंबे समय से कर रही थी क्योंकि इस से Integrated Air Command तथा हवाई लड़ाकों के लिए कंच्रोल सिस्टम में संचार का एक ताकतवर पहलू जुड़ जाएगा अब तक IAF Transponder किराय पर लिया करती थी जिनकी जासो से किया जाना आसान होता है 6. हाल ही में रक्षा मंत्राले ने विशेश डिल्पिंस Space Agency के गठन की योजना को मनजूरी दी थी जो तीनों सेनाओं की इंटीग्रेटरी काई होगी और अंतरिक्ष में मौजूद सभी भारती एसेट्स का इस्तिमाल सशस्त्र सेनाओं के लाब के लिए करेगी 7. GSAT-7 और GSAT-7 के साथ मिलकर GSAT-7 ये संचार उपग्रहों का एक बैंक तयार कर देगा जो भारती एसेना के काम आएगा 8. इस केलावदेश के पास रीजनल सेटेलाइट नेविगेशन सिस्टम भी है जो मिसायलों को सटीक निशाने साधने में मदद करता है 9. स्वदेश निर्मित क्रायोजनिक इंजन से पावर किये जाने वाले GSAT-7 के दिन की ये 13 वी उडान होगी और उसकी पिछली 5 उडाने काम्याब रही है ये रोकेट लगबग 50 मीटर रूचा है जितना आमतर पर कोई 17 मंजिला इमारत होती है इसका वजन लगबग 4145 टन है यानि असीवयस्क हाथियों का कुल वजन 10 ये 10 रूच का इस साल के दोरान 17 मिशन है और अब तक कुल मिलाकर श्रीहरी कोटा से यह 69 रॉकेट लॉच है